सैनिकों, इस दुष्ट को बंदी बनाकर बंदी गृह में डाल दो। इसका निर्णय प्रातः महाराज स्वयं करेंगे। राजमाता का आदेश पर सैनिकों ने दुर्जन सिंह को बंदी बना लिया और राजमाता रजनीगंधा के पास आकर उसे देखने लगी। खून काफी बह चुका था और वह अर्धमूर्छा में छटपटा रही थी। तभी राजमाता राजमाता ने कहा, अरे राजवैद्य को जल्दी से बुलाओ, खून बहता ही जा रहा है और राजकुमारी की हालत बिगड़ती जा रही है। अरे कोई महाराज को भी सूचित करो। राजमाता घबरा रही थी और बोल रही थी। पूरे महल में अफरा तफरी का माहौल था। महाराज स्वयं इस घटना से बहुत चिंता में थे। पंडित सीतारमण को भी रानी रजनीगंधा पर हुए आघात का समाचार मिला तो वह दौड़ा दौड़ा वहां पहुंचा और रानी की गंभीर हालत देखकर उसकी जान बचाने का उपाय सोचने लगा, क्योंकि राजवैद्य तो राजा सूर्य प्रताप के साथ नागदेव नगर गए हुए थे। मगर सीतारमण साहस करके राजवैद्य की रसायनशाला में गया और वहां रक्त प्रवाह रोधक औषधि खोजने लगा। कुछ देर इधर उधर खोजने पर उसे रक्त रोधक मलहम और संजीवनी पेय मिल गया। मलहम का लेप से रक्त प्रवाह धीरे धीरे बंद हो गया, किंतु संजीवन पेय पिलाने पर रानी की मूर्छा नहीं टूटी। सीतारमन को उसका कोई उपाय नहीं सोच रहा था। वह सोच रहा था कि हृदय को चीरती कटार नीचे तक कैसे जा धसी। निश्चय किसी ने अपनी पूरी शक्ति से उन पर प्रहार किया होगा, किंतु रानीवास में राजा के अतिरिक्त किसी भी अन्य पुरुष का प्रवेश निषेध है और राजमाता के अलावा अन्य कोई महिला यहाँ पर है नहीं, तो यह रहस्य उसे जो थोड़ा सा अजीब लगने लगा। रात्रि का अंतिम पहर आ गया था। पूर्व दिशा में लालिमा दिखाई देने लगी, किंतु रानी को अभी तक होश नहीं आया। महाराज ने रानी रजनीगंधा के पिता को समाचार देने के लिए घुड़सवार भेज दिया था और उन्हें उनके राजवैद्य को साथ लेकर शीघ्र पहुंचने का आग्रह किया था। पूरे महल में सन्नाटा फैला हुआ था। सबको रानी के स्वास्थ्य की चिंता हो रही थी, मगर कोई कुछ नहीं कह पा रहा था और न ही कुछ कर पा रहा था। सीतारमन रात भर रसायनशाला में विभिन्न औषधियों को खोजता रहा। संजीवन नामक रसायन भी रानी को कुछ लाभ नहीं पहुंचा सका था। सीतारमन एकाएक सेनापति के पास पहुंचा और वह राजा सूर्य प्रताप का विश्वास पात्र था और रानी रजनीगंधा के राज्य से ही सेनापति का दायित्व संभाल रहा था। दुर्जन सिंह के विषय में पूछने पर वह रानी के साथ दिए गए सैनिकों में से एक सैनिक बात कर टालने का प्रयास करता रहा, किंतु सीतारमन को गंभीर देखकर वह अधिक टाल मटोल नहीं कर सका। उसने खुलकर बताना शुरू किया। दुर्जन के पिता की कर्तव्य निष्ठा और स्वामी भक्ति से खुश होकर महाराज ने उनके बेटे को सिपाही नियुक्त किया था, किंतु इसने अपने आकर्षक रंगरूप और जवानी में जो राजकुमारी को मोहित करके उसे गलत मार्ग पर चला दिया। राजकुमारी इसके इतने निकट आ गई थी कि उसने महाराज से सिफारिश करके इसे नगर कोतवाल बनवा दिया। उसके बाद तो महाराज जब भी महल से बाहर जाते, राजकुमारी इसे बुला लेती थी और इस प्रकार इसकी निकटता राजकुमारी से बढ़ती चली गई। आपको ज्ञात होगा, महाराज ईश्वर प्रताप ने रुष्ट होकर युवराज सूर्य प्रताप को यमुना पार नगर से निकाल दिया था। चार वर्षों के कष्टपूर्ण लंबी यात्रा के बाद बीमारी की हालत में युवराज अपनी ससुराल पहुँचे थे। किंतु राजकुमारी को युवराज के आगमन की सूचना मिली तो उसने कोतवाल को उसकी हत्या करने का और प्रमाण स्वरूप मृतक की आँखें प्रस्तुत करने का आदेश दिया था। किंतु युवराज चतुराई से प्राण बचाने में सफल हो गया था। कुछ समय बाद युवराज अपने साहस और पराक्रम से नागदेव नगर के राजा बनकर विशाल सेना के साथ लौटे थे तो उन्होंने महाराज से राजकुमारी की विदाई के लिए कहा था कि महाराज, अपनी पुत्री की विदाई कर दीजिए। अपनी पुत्री को विदा करते समय महाराज ने जो युवराज को दान दहेज देना चाहा था, किंतु राजा सूर्य प्रताप ने दान दहेज के स्थान पर उनसे उनका कोतवाल ही मांग लिया। इस पर महाराज को भी बहुत आश्चर्य हुआ कि उन्होंने कोतवाल को ही क्यों मांग की। तब राजा सूर्य प्रताप ने उनकी बड़ी प्रशंसा की और उसे अपने राज्य की आंतरिक व्यवस्था के लिए उपयोगी बताया। किंतु महाराज संतुष्ट नहीं हुए थे तो उन्हें बताना पड़ा और सारा भेद खुल गया। महाराज ने उसी समय दुर्जन सिंह को मृत्युदंड देने की घोषणा कर दी थी, लेकिन राजा सूर्य प्रताप ने उसकी प्रशंसा कर अपना कोतवाल नियुक्त कर दिया और उसे अपने साथ ले आए। उसका दंड तो निर्धारित हो चुका था, फिर ऐसा क्या हुआ कि वे उसे अपने साथ ले आए और उसे रानी रजनीगंधा के कक्ष की सुरक्षा में लगाया? क्या वे अभय देकर उसे भूल सुधार का अवसर देना चाहते थे? पंडित सीतारमण को पहले केवल संदेह था, किंतु सेनापति से बात करने पर उसे पूरा विश्वास हो गया और उसे दूर तक की योजना समझ आ गई। वह वहाँ से सीधा बंदी गृह में पहुँचा। दुर्जन सिंह ने उसे देखते ही हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाना शुरू कर दिया। वह भर्राए हुए स्वर में बोला, मान्यवर, मैं जानता हूँ आप बहुत दयालु और न्यायप्रिय हैं। आपसे कुछ भी छिपाना नामुमकिन है, इसलिए मैं आपके सामने झूठ नहीं बोलूँगा। सत्य यह है कि मैंने रानी पर प्रहार नहीं किया था। मैंने अपने पुराने रिश्ते के भ्रम में रानी से केवल प्रणय निवेदन किया था, किंतु उन्होंने मुझे डराने के लिए अपनी कटार दिखाते हुए लौट जाने को कहा। मैं उनके प्यार में इतना खो चुका था कि मैं उनके बिना जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकता था।
मैं उनके और करीब पहुंचा तो उन्होंने कटार से हमला करना चाहा, क्योंकि मैं उनके पलंग के पास था। एकाएक हड़बड़ाकर जो हड़बड़ाहट में मेरा संतुलन बिगड़ गया और मैं पलंग पर गिर पड़ा। मेरे वजन से कटार रानी के सीने में धंस गई और उनकी चीख सुनकर मैं घबरा गया और उनके सीने से बहते रक्त को देखने लगा। तब तक बहुत लोग वहां आ गए और मुझे पकड़कर बंदी गृह में डाल दिया गया। मैं आपसे सच कह रहा हूँ, रानी को हानि पहुंचाने का मेरा कोई इरादा नहीं था, बल्कि मैं तो उनके आहत हो जाने से स्वयं दुखी हूँ। मेरी रक्षा कीजिए मान्यवर। तो तुम्हारे लिए मृत्युदंड तो पहले से ही घोषित किया जा चुका है, दुर्जन सिंह, सेनापति ने कहा। किंतु राजा सूर्य प्रताप ने न केवल तुम्हारा अपराध क्षमा करके तुम्हें राज्य में अपना आश्रय दिया, अपितु यह भूल सुधार करने का अवसर भी प्रदान किया। किंतु तुमने उनकी दयाशीलता का अनुचित लाभ उठाकर फिर से वही अपराध किया। काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती दुर्जन सिंह, प्रातः तुम्हारा फैसला हो जाएगा। जितना समय शेष है उसमें ईश्वर को याद कर लो। बंदी गृह में पंडित सीतारमण अपने कक्ष में आया और एकांत में बैठकर दुर्जन और रानी रजनीगंधा के प्रेम प्रसंग पर विचार करने लगा। नर मादा का एक दूसरे के प्रति आकर्षण प्राकृतिक है और सुंदर नारी रजनीगंधा स्वस्थ नौजवान दुर्जन सिंह से लगाव कर बैठी, यह कोई बड़ी घटना नहीं है। लेकिन उसे राजा रंक और स्वामी और नौकर का अंतर भुला देना यह अच्छी बात नहीं है। राजा सूर्य प्रताप ने निश्चय ही इस विषय पर गहन विचार किया होगा। अचानक पंडित सीतारमन को गुरुकुल के आचार्य की याद आ गई। उन्होंने तत्काल एक सैनिक को आचार्य जी के पास रानी के मूर्छित होने का संदेश देने के लिए भेजा। आदेश पाते ही सैनिक घोड़ा दौड़ाता हुआ गुरुकुल की ओर रवाना हो गया। पंडित सीतारमन नित्य कर्म से निवृत्त होकर चिंता में डूबे महाराज के पास गए और आचार्य को संदेश भेजने की सूचना दी। महाराज को कुछ संतावना मिली और वे स्नान आदि के लिए उठे। राजमाता को भी समाचार मिला तो वे भी कुछ तनाव मुक्त होकर अपने कक्ष में आकर टहलने लगी। रात भर वो सो नहीं सकी थी। दोपहर होते होते आचार्य जी आ पहुंचे। मूर्छित रानी का परीक्षण करने के पश्चात उन्होंने अपने थैले में से एक पात्र निकालकर दो तीन बूंद रस रानी के मुंह में डाला। उन्होंने कुछ मंत्रों का उच्चारण करने के बाद पास रखे पात्र में से रानी के मुंह पर जल के छींटे मारे और उसके शरीर पर एक लंबी सी फूंक मारी। थोड़ी देर बाद आचार्य ने रानी की कलाई पकड़कर उसे हिलाया और फिर आंखें बंद करके उसकी नाड़ी बहुत देर तक देखते रहे। रानी ने पलकें झपक कर इधर उधर देखा। जरा सा हिलने पर उसकी करहा निकल गई। उसने असहनीय वेदना से फिर आंखें बंद कर ली। तो आचार्य जी ने बड़े ही जो मधुर स्वर में पूछा, पुत्री, बहुत पीड़ा हो रही है। अपने समीप बैठे वृद्ध संन्यासी को देखा तो रानी ने कुछ कहने को मुंह खोला, किंतु शब्द मुंह से निकल नहीं पाए। उसे अपना कंठ सूखा हुआ सा प्रतीत हुआ। संन्यासी जी बोले, बोलो पुत्री, क्या कहना चाहती हो? रानी ने हाथ उठाकर संकेत में कुछ बताने का प्रयास किया, किंतु उसका हाथ हिला ही नहीं। उसने फिर से हाथ हिलाने की प्रयत्न किया, किंतु व्यर्थ रहा। उसकी आंखों से आंसू निकल आए और उसने एक करहा के साथ आंखें बंद कर ली। आचार्य ने रानी की कलाई पकड़कर हिलाना चाहा, लेकिन उनका शरीर निश्चेत हो चुका था। आचार्य ने एक लंबी आह भरी और गर्दन झुकाकर सिर हिलाने लगे। तो पंडित सीतारामन जो पूछने लगे, क्या हुआ आचार्य? तो आचार्य जी बोले, वत्स, राजकुमारी का शरीर निस्तेज हो गया है, यानी कि शरीर जड़ हो चुका है उनका। श्वास तो चलती रहेगी, किंतु अंग जो स्थिर और निर्जीव ही रहेंगे, कभी हिलजुल नहीं सकेंगे और वो शिथिल अवस्था में आ गई हैं। तो पंडित जी बोले, कोई तो उपचार होगा आचार्य। आचार्य जी बोले, केवल इस प्रार्थना पुत्र सीतारामन, और फिर भी मैं औषधि देता हूँ। लौंग के तेल में मिलाकर शरीर पर लेप करते रहें, शायद इनके पुण्य कर्म कार्य कर जाएं। वैसे संभावना कम है। राजकुमारी को फलों का रस और कंदमूल अथवा अन्न उबालकर केवल उसका पानी ही ठंडा होने पर पिलाना होगा, अन्य कुछ भी इन्हें पचेगा नहीं। और सीतारामन कहने लगे, मन में प्रार्थना करने लगे ईश्वर से, हे क्या मनुष्य को उसके कर्मों का फल इसी जन्म में ही मिल जाता है? राजा सूर्य प्रताप ने पूछा, क्या सोच रहे हो? दुर्जन को रानी की सेवा में भेजा था। कोई नहीं जानता कि दुर्जन सिंह को सेविका के स्थान पर रजनीगंधा के कक्ष में किसने नियुक्त किया था। क्या यह सब सुनियोजित था? क्या ईश्वर ने रानी के भाग्य रेखा में यही सब लिखा था? हे ईश्वर, दो पल का मिलन और इतनी लंबी जुदाई। महाराज अपनी पुत्र वधू के भाग्य से बहुत दुखी थे। राजमाता तो रजनीगंधा की पीड़ा देखकर विचलित हुई जा रही थी। इतनी सुंदर राजकुमारी को जीवन भर की विचित्र वेदना, ना मरी ना जिंदा। इसके माता पिता देखेंगे सुनेंगे तो उनके मन पर क्या बीतेगी। फूल सी बेटी का दुख वो कैसे सहन कर पाएंगे? इकलौती बेटी को भगवान ने जीवन भर के लिए दूसरों की दया पर जीने की कैसी सजा दे दी। दसवें दिन रानी रजनीगंधा के माता पिता उनके राजवैद्य के साथ यमुना पार नगर पहुंच गए। अपनी बेटी की दशा देखकर वे बहुत दुखी है। जब उन्हें पता चला कि उनकी बेटी पर प्रहार करने वाला उनका ही कोतवाल था, तो उनके क्रोध की कोई सीमा नहीं रही। उन्होंने राजा सूर्य प्रताप पर भी बहुत क्रोध आया, क्योंकि उसके आग्रह पर ही उसे सेना के साथ आने दिया था, नहीं तो वो उसे मृत्यु दंड देना चाहते थे। रजनीगंधा की माता तो दुर्जन के टुकड़े टुकड़े करने पर उतारू थी। राजा ईश्वर प्रताप भी दुर्जन का राजकुमारी से पूर्व परिचय जानकर अत्यंत क्रोधित हो उठे, किंतु सूर्य प्रताप की इस मांग से वे चकित भी थे। उन्हें अपने पुत्र के दयालु और क्षमाशील स्वभाव का ज्ञान था, किंतु ऐसे आस्तीन के सांप को अपने साथ लाकर उसे नगर का कोतवाल नियुक्त करने का आश्चर्य हुआ। तभी राजा सूर्य प्रताप वहां पहुंचा और रानी रजनीगंधा के माता पिता को देखकर चकित रह गया। पल भर में ही सारी घटना का विवरण उनके सामने प्रस्तुत कर दिया गया और उसके लिए निश्चय ही यह घटना बड़ी दुखदाई थी। वह उसी समय रानी रजनीगंधा को देखना चाहता था। वह राजवैद्य के साथ रानी के कक्ष में पहुंचा। वहां उपस्थित राजवैद्य ने बताया कि रानी का दिल और श्वास नली पूरी तरह नष्ट होने के कारण उनका शरीर निस्तेज हो गया है और शरीर में कोई हलचल नहीं है। दोनों वैद्य आचार्यों ने रसायनशाला में आकर विभिन्न वनस्पति ग्रंथों का अध्ययन किया और रानी के उपचार के अनेकों उपायों पर विचार विमर्श करने लगे। उन्हें निश्चय हो चुका था कि रानी अब कभी उठ नहीं पाएगी, किंतु वो वैद्यकीय ग्रंथों में अब भी आशा की किरण ढूंढ रहे थे। रानी रजनीगंधा के माता पिता महाराज ईश्वर प्रताप रघुवंशी और राजमाता के साथ गमगीन बैठे हुए थे। वो गम में डूबे हुए थे। उन्हें धूर्त दुर्जन को जिंदा छोड़ने पर बड़ा अफसोस हो रहा था। अब वे पछता रहे थे कि उन्होंने सूर्य प्रताप की बात क्यों मानी। यदि वे उसी समय इस सांप का फन कुचल देते तो आज यह दिन देखना नहीं पड़ता, किंतु अब पछताने से क्या लाभ था। अब उसे जल्दी से जल्दी फांसी पर लटका देना चाहिए था। राजा सूर्य प्रताप क्यों नहीं इस दुष्ट के टुकड़े टुकड़े करके चील कौओं के सामने डाल देते। अब और कितने दिन इस नमक हराम विश्वासघाती को बंदी गृह में रोटी खिलाते रहेंगे। प्रातः राजा सूर्य प्रताप का दरबार लगा। समस्त दरबारी मंत्री और राज्य अधिकारी महाराज ईश्वर प्रताप रघुवंशी, राजमाता रजनीगंधा के माता पिता और नगरवासी दरबार में उपस्थित थे। अपराधी दुर्जन बेड़ियों में बंधा दरबार के बीचों बीच सिर झुकाए खड़ा हुआ था। राजा सूर्य प्रताप रघुवंशी की प्रतीक्षा की जा रही थी। महाप्रतापी सूरवीर दयामूर्ति दानवीर महाराजा सूर्य प्रताप रघुवंशी दरबार में पधार रहे हैं, यह उद्घोषणा हुई और राजा सूर्य प्रताप अंगरक्षकों के बीच दरबार में पधारे। तो राजा की निरंतर जय जयकार कर रहे लोग बैठ गए और बैठे हुए लोगों ने खड़े होकर राजा का अभिवादन किया। उनके आसन ग्रहण करने के पश्चात सभी लोग बैठ गए। राजा सूर्य प्रताप का न्याय देखने के लिए आज नगर की प्रजाजन भी भारी संख्या में उपस्थित हुए थे। महामंत्री जी, राजा ने कहा, सभा की कार्यवाही आरंभ करें। तो महामंत्री जी बोले, महाराज, उपस्थिति आरोपी दुर्जन ने रानी के कक्ष में घुसकर उन पर कटार से प्रहार किया था, जिससे उनका हृदय और श्वास नली क्षतिग्रस्त हो गई है। तो महाराज ने क्या क्या प्रमाण है रानी के ऊपर प्रहार दुर्जन ने ही किया था? तो जो महाराज, महामंत्री बोले, महारानी की चीख सुनकर महाराज के कक्ष के रक्षक वहां पहुंचे थे, तब आरोपी वहां पर उपस्थित था। महामंत्री ने बताया और उपस्थित होने पर महाराज ने कहा, यह तो साबित नहीं होता कि प्रहार उन्होंने ही किया है। प्रहार करने में बहुत अंतर है। क्या सैनिकों ने इसे प्रहार करते हुए देखा? तो महामंत्री बोले, शायद नहीं महाराज, किंतु राजमाता भी रानी के कक्ष में गई थी। लेकिन महाराज बोले, क्या राजमाता ने इसे प्रहार करते हुए देखा? आकर नहीं, हमने, राजमाता ने कहा, इसे रानी पर प्रहार करते हुए तो नहीं देखा, किंतु हमने इससे पूछा था कि रात के समय वह अकेली रानी के कक्ष में क्या कर रहा है, तो यह भयभीत और घबराहट में बोला कि उसने रानी पर प्रहार नहीं किया है। इससे अधिक वह कुछ नहीं बोल पाया। रानी की गंभीर हालत देखकर इससे पूछताछ का समय नहीं था, इसलिए हमने सैनिकों को इसे बंदी गृह में डालने का आदेश दे दिया और रानी को देखने लगे। राजमाता ने भी अपना बयान दिया। तो राजा बोले, दुर्जन सिंह, तुम्हें मालूम था कि रानीवास में पुरुषों का निषेध, प्रवेश निषेध है, फिर तुम रात के समय तुम रानी के कक्ष में क्यों गए? दुर्जन सिंह बोला, महाराज, मैं कक्ष के पास से गुजर रहा था। मैं रानी की आवाज से पूर्व परिचित था। मैंने सुना रानी ने पानी मांगा था, किंतु सेविका वहां उपस्थित नहीं थी, इसलिए मैं पुरानी पहचान के नाते रानी के कक्ष में पानी लेकर चला गया था महाराज। तो झूठ मत बोलो दुर्जन सिंह, सच्ची बात बताओ, तुम रानी के कक्ष में क्यों गए? महाराज चिल्लाए। सच कह रहा हूं महाराज, मैं रानी के लिए पानी लेकर गया था, किंतु रानी ने मुझे देखकर कटार उठा ली थी। मैं उसके पास ही खड़ा था। डर कर दूर हटने का प्रयास में मेरा पांव कालीन में फंस गया और हड़बड़ाहट में मैं जो पलंग पर गिर पड़ा। रानी के हाथ से कटार थी और मेरे वजन से वह रानी के शरीर में घुस गई होगी, लेकिन मैंने रानी पर प्रहार नहीं किया महाराज। महाराज बोले, फिर क्या हुआ? रानी के सीने से खून को निकलता हुआ देखकर महाराज मैं घबरा गया। मुझे फिर कुछ समझ नहीं आया कि मैं क्या करूं। मैं बड़ी उलझन में पड़ा सोच रहा था। तभी दो तीन प्रहरी तथा राजमाता वहां पहुंच गई और मुझे बंदी गृह में डाल दिया गया। तो तुमने, राजा ने बोला कि तुमने रानी पर प्रहार नहीं किया? तो दुर्जन सिंह बोला, यह सच है महाराज, किंतु तुम रानी के पलंग पर पड़े क्यों, गिर कैसे पड़े और तुम्हारे वजन से रानी की कटार सीने में धंस गई, यानी तुम रानी के ऊपर गिरे थे, यह सच है? तो दुर्जन सिंह बोला, जी महाराज। तो महाराज बोले, मतलब यह है कि तुम्हारे वजन से के कारण कटार रानी के सीने में धंसी, तुमने कटार हाथ से कटार रानी के सीने में नहीं घोपी, किंतु वही काम तुमने अपने वजन से कर दिया, यानी कि दुर्जन तुम रानी के ऊपर झुके हुए थे, जैसा तुमने कहा। पीछे हटने के प्रयास में तुम रानी के वक्ष पर गिर पड़े और कटार तुम्हारे वजन से रानी के दिल को चीरती हुई श्वास नली को भी क्षतिग्रस्त कर गई। रानी जीवन पर्यंत हिलने जुलने लायक नहीं रही। दुर्जन सिंह, अब तुम ही बताओ, तुम्हें इस जघन्य अपराध के लिए क्या दंड दिया जाए?
दुर्जन सिंह बोला, महाराज, रानी की इस हालत का जिम्मेदार मैं हूँ। जब रानी नहीं रही तो मेरे जीने का कोई अर्थ नहीं, इसलिए आप मुझे फांसी की सजा दे दीजिए महाराज। तो राजा बोला, अवश्य है, ऐसे दुष्ट को फांसी दी जानी चाहिए। एक साथ और भी लोग बोल उठे। तो राजा बोले, नहीं दुर्जन सिंह, तुम इतनी आसान सजा पाने के पात्र नहीं हो। तुमने एक नहीं बहुत सारे जघन्य अपराध किए हैं। पहला तो यह, तुमने अपने स्वामी भक्ति का निरादर करते हुए राजमहल का अपमान किया। दूसरा यह कि पुरुषों के लिए निषेध क्षेत्र में जाने का दुस्साहस किया। तीसरा यह है, अकेली रानी के करीब जाकर उन्हें कटार उठाने पर विवश किया। और चौथा यह है, उनके मना करने पर भी तुम उन्हें बार बार उत्तेजित करते रहे और आखिर तुम उनके वक्ष पर गिरकर उनकी वर्तमान स्थिति का कारण बने। वे ना तो मर ही सकी और ना जिंदा रही। और तुम कह रहे हो कि मैं तुम्हें फांसी की सजा दे दूं? नहीं, पर तुम दो चार पल छटपटाकर अपने सब कुकर्मों से मुक्त हो जाओगे, फांसी की सजा नहीं मिलेगी। और तीर या तलवार से तुम्हें काटा गया तो भी तुम थोड़ी देर तड़प कर आजाद हो जाओगे। नहीं नहीं दुर्जन सिंह, मैं तुम्हें मृत्यु दंड नहीं दूंगा। दुर्जन सिंह, तुम्हारा राजकुमारी के साथ पुराना घनिष्ठ संबंध है, जिसके लिए तुमने अपनी हैसियत का लाभ उठाकर युवराज की हत्या और मृतक की आंखें निकालकर लाने तक का प्रयास किया। राजकुमारी है ही अत्यंत सुंदर और तुम्हें उनसे प्यार भी बहुत है। राजकुमारी सचमुच ही बहुत सुंदर और जवान है। तुम भी बला के खूबसूरत हो, नौजवान हो, इसलिए तुम जिंदा रहोगे और जब तक जिंदा हो सुंदर राजकुमारी का सुंदर महल बनाने के लिए पहाड़ से सुंदर सुंदर पत्थर निकाल कर लाओगे और उसके लिए एक एक सुंदर महल का खुद, एक सुंदर से महल का खुद निर्माण करोगे। इससे तुम्हें राजकुमारी की सेवा का अवसर भी मिलेगा और तुम्हें यह भी खुशी होगी कि तुमने उनके लिए सुंदर महल का निर्माण करके आज की, की एक अनोखी मिसाल छेड़ी है। लोग तुम्हें सदियों तक याद करेंगे, इसलिए तुम निर्भय होकर जाओ दुर्जन सिंह। तुम्हें राजमहल के कोतवाल की हैसियत से भोजन और वस्त्र पहले की तरह ही मिलते रहेंगे, किंतु आज से तुम्हारा काम राजकुमारी के लिए केवल महल का निर्माण करना ही है। महल ऐसा बने कि देखने वाले कहें कि मोहब्बत की निशानी भी राजकुमारी जैसी ही खूबसूरत और जवान है। राजा के अद्भुत फैसले से दरबार में उपस्थित लोग हैरान और परेशान और चकित थे। यह भला कैसा दंड दिया राजा ने? अपराधी को बिना दंड के मुक्त कर दिया, उसे प्रतिदिन मरने की सजा भी दे दे दी। कुछ लोग इस फैसले को राजा के दयावान होने का कारण मान रहे थे, तो अन्य ऐसे भी थे जो तत्काल मृत्यु के बजाय प्रतिपल मरने की सजा को अधिक कठोर मान रहे थे। लेकिन पंडित सीतारमण राजा के ऐतिहासिक फैसले की मन ही मन प्रशंसा कर रहे थे। ऐसे दुष्ट को घोर अपराध, इससे अधिक कठोरतम दंड उसे इस समय तो कम से कम नहीं सूझा था। राजा ने सभा समाप्त की।
करने की घोषणा कर दी और विश्राम करने के लिए अपने कक्ष में आकर लेट गए। उपस्थित लोग भी अपने अपनी बुद्धि के स्तर पर दुर्जन सिंह के दंड का विश्लेषण करते हुए चले गए। रानी रजनीगंधा के माता पिता आत्मग्लानि से भरे तथा क्रोध से छटपटाते हुए अपनी पुत्री के पास आकर बैठ गए। महाराज ईश्वर प्रताप रघुवंशी स्वयं को इस विषय में कुछ अधिक करने की स्थिति में नहीं पा रहे थे। फैसला राजा सूर्य प्रताप रघुवंशी ने दिया था। शायद उसने रजनीगंधा और दुर्जन सिंह द्वारा राजा की पीठ में छुरा घोंपने का प्रतिशोध ले लिया था, इसलिए वे भी एक प्रकार से उसके निर्णय से सहमति थे। दुर्जन सिंह को मिली सजा पर राजा और पंडित सीतारमण तो अंदर ही अंदर बहुत खुश थे कि राजा ने अपना फैसला बहुत ही अहम लिया है। आज राजा की बात पूरी सत्य हो चुकी थी। दुख की माता सुख का पिता, होत की बहन ना होत का यार, जोरू जोर की ना किसी और की, पैसा हो गांठ में कभी आवे काम, नाग देवरानी सोवे सो खोवे, जागे सो पावे, हर समय सचेत जो ना कभी पछतावे, ईश्वर पर भरोसा हो, दीन दुखी पर दया, दुष्ट का नाश करे, पाप से घिरना सदा, हृदय विशाल हो जिसकी सोच हो विराट, बना वही संसार में सदा चक्रवर्ती सम्राट, करी आचमन फुलेल का मीठा बतावे बोल, बैल सा दौड़ा फिर जाने नहीं दुनिया गोल, अहंकार से बचे सदा बड़ा न बोले बोल, क्योंकि मूर्ख क्या जाने चिट्ठी का लाख टका मोल। दोस्तों, आज इस गूढ़ रहस्य को जो राजकुमार ने राजा सूर्य प्रताप जो इसका गूढ़ रहस्य जान गए थे, वो समझ गए थे कि देखो उन्होंने जो सजा दी दुर्जन सिंह को उसके पश्चाताप के लिए दी, ताकि वह पल पल अपने प्रेम को जो पछताएगा कि उसने अपने प्रेम को कैसे जो जख्मी किया, वो ना जिंदी है ना मरी है। और जब वो पत्थर से, पहाड़ से पत्थर निकालकर उसके लिए भवन बनाएगा तो यह भी लोगों के लिए एक मिसाल होगी, क्योंकि जो नफरत करो वो पापी से नहीं पाप से करो, दुष्ट का नाश करो लेकिन पाप से घृणा सदा करो। यह बात उनकी सही हो गई थी, क्योंकि उनका हृदय विशाल था, जिसकी सोच हो विराट वही बना संसार में चता सदा चक्रवर्ती सम्राट। तो राजा ने अपने एक एक कथन का, हर चीज का उन्होंने इस चिट्ठी के एक एक अक्षर का गूढ़ रहस्य जान लिया था और उन्होंने इस चिट्ठी को बहुमूल्य रत्नों से नवाजा था कि यह सिर्फ एक लाख टके की नहीं थी, एक लाख टका मोल नहीं था इसका इसका तो मोल पूरा राज्य भी दे दिया जाए तो भी कम था। अब राजा पंडित सीतारमण के पास गया और उन्होंने सीतारमण के हाथ जोड़े। उधर सीतारमण पंडित भी महाराज के हाथ जोड़ लिए और दोनों समझ चुके थे इस गूढ़ रहस्य को। राजा ने सीतारमण पंडित से कहा, आपकी चिट्ठी ने मुझे जो संसार में हर चीज से अवगत करा दिया कि यह संसार क्या है, संसार को कैसे जीना है। एक राजा का कर्तव्य है कि वह अपनी प्रजा, अपने राज्य का अच्छे से विस्तार करे, प्रजा का ख्याल रखे, उन्हें खुश रखे और प्रजा को पुत्र समान प्रेम करे। और सीतारमन जैसे ब्राह्मण की बुद्धि से राजा चक्रवर्ती सम्राट बिना एक लहू की बूंद गिराए बन चुका था। और दुर्जन सिंह को जो सजा मिली थी, दुर्जन सिंह बहुत पछता रहा था। उसे अपने किए गए कर्मों पर बहुत शर्मिंदगी भी महसूस हो रही थी, क्योंकि वह अपने राजा के प्रति वफादार नहीं था। उसका प्रेम उसे गलत करने पर जो उकसा रहा था, इसलिए वह रानी के कक्ष में बढ़ गया था। अब वह तिल तिल मर रहा था, आत्मग्लानि हो रही थी और प्रजा भी अब उसे हिराकत की नजरों से देखती थी। वो जिधर निकलता दुर्जन सिंह, उधर ही लोग कहते थे, देखो ये जा रहा रानी का आशिक, देखो यह है आशिक जिसने अपने प्यार की ही कटार उसकी छाती में घोंप दी। दोस्तों, तरह तरह के नाम से दुर्जन सिंह को जो सुनने को मिलने लगे। अब वह अपनी जिंदगी से बहुत परेशान था, लेकिन क्या करता, उसे तो पहाड़ से पत्थर निकाल कर लाना था, रानी के लिए महल का निर्माण करना था और यही उसके लिए सबसे बड़ी सजा साबित हुई। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और कमेंट्स करके हमें बताएं आपको यह कहानी लाख टका मोल कैसी लगी। राधे राधे।